हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे olevel के मॉड्यूल वन M1R5 के लेक्चर थ्री में स्वागत है। आज इस लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं कंप्यूटर के कुछ बेसिक एप्लीकेशंस के बारे में, यानी कि कंप्यूटर के कुछ मूल अनुप्रयोगों के बारे में। इसका मतलब है कि कंप्यूटर किस किस क्षेत्र में किस तरीके से प्रयोग किया जाता है, वो सारी बातें आज हम इस लेक्चर में करने वाले हैं। तो यार सबसे पहले बात करते हैं वर्ड प्रोसेसिंग की। वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर हमें दिन भर के कामों को सुचारू रूप से करने में मदद करता है। भाई वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर क्या करते हैं कंप्यूटर में? ये हमें दिन भर के जो भी काम होते हैं उनको करने में मदद करते हैं। जैसे कि हमारा लिब्रे ऑफिस हो गया। लिब्रे ऑफिस में राइटर होता है, वो हमें डॉक्यूमेंट बनाने में आसानी मतलब आसानी से हम लोग उससे डॉक्यूमेंट बना सकते हैं। इसी तरीके से कैल्क होता है, उसमें हम टेबुलर फॉर्म में जो भी डेटा होता है हमारे पास उसको भी हम लोग वहाँ मैनिपुलेट कर सकते हैं, यानी कि उसमें बदलाव कर सकते हैं या उसमें डेटा बना सकते हैं। भाई इम्प्रेस का काम क्या है लिब्रे ऑफिस में, तो उससे हम लोग अपना प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। तो ये कुछ वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर्स हैं जिनकी मदद से हम लोग अपने दिन भर के कामों को आसानी से कर सकते हैं। जैसे लेटर टाइपिंग, हमें कोई भी लेटर टाइप करना हो तो हम इससे कर सकते हैं। मेकिंग रिज्यूम, तो हम रिज्यूम भी इससे बना सकते हैं। और भी कई सारे काम हैं जो हम वर्ड प्रोसेसिंग की मदद से कर सकते हैं। यह ऑटोमेटिकली रूप से स्पेलिंग और ग्रामर गलतियों को ठीक करता है, यानी कि जो हमारी स्पेलिंग्स होती हैं, वर्तनी होती हैं, उनको ये ऑटोमेटिकली सही कर देता है। और जैसे ग्रामर होती है, व्याकरण की कोई गलती है तो उसको भी ऑटोमेटिकली ये सही कर देता है। इसे हम लोगों को खुद करने की ज़रूरत नहीं होती है, उसमें बस एक ऑप्शन को इनेबल करना होता है और ये अपने आप अपने आप स्पेलिंग और ग्रामर को सही कर देता है। अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से कंप्यूटर का प्रयोग बैंक में किया जाता है। वर्तमान में नेट बैंकिंग पॉपुलर हो रही है। इसका मतलब है कि अब जो नेट बैंकिंग का आप लोग देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुकी है, सभी लोग नेट बैंकिंग का प्रयोग करते हैं। पेटीएम है, गूगल पे है, इस तरीके के जो भी फ़ोन ऐप हैं, हम लोग उनका इस्तेमाल करके किसी को पेमेंट कर सकते हैं या किसी कोई भी चीज़ हम खरीद सकते हैं। ये सब किस में आता है? नेट बैंकिंग में आता है। नेट बैंकिंग का उपयोग करके अधिकांश लोग अपना बैंकिंग कार्य करते हैं। इसका मतलब ये है कि अब हमें बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, बस हम लोग नेट बैंकिंग का प्रयोग करेंगे अपने लैपटॉप में या मोबाइल में या पीसी में। इसके बाद हमें बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, हम सारा काम अपने अपने लैपटॉप या पर्सनल कंप्यूटर से कर सकते हैं। आप आसानी से नेट बैंकिंग का यूज़ करके एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसका मतलब है अगर आपको किसी को पैसा भेजना है तो आपका अकाउंट जिस भी बैंक में है उसका ऐप डाउनलोड करिए और आप क्या कर सकते हैं, आप अपने अकाउंट से पैसा किसी और अकाउंट में भेज सकते हैं। अब आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, आप बैंक जाएंगे फिर इसके बाद आपको कुछ फॉर्मेलिटीज़ करनी पड़ेंगी, इसके बाद आप क्या कर पाते हैं, अपना जो अकाउंट से है वो पैसा दूसरे अकाउंट में भेज पाते हैं। लेकिन अब आप इसको घर से कर सकते हैं अपने पर्सनल कंप्यूटर से, यानी कि अपने कंप्यूटर से।
अब बात करते हैं कि कंप्यूटर का प्रयोग इंटरनेट में कैसे किया जाता है। आप अपने कंप्यूटर को भारत या विदेश में कहीं भी किसी भी कंप्यूटर से जोड़ सकते हैं। इसका मतलब है अगर आप भारत में रहते हैं और आपका कोई दोस्त विदेश में रहता है, यानी कि कहीं फॉरेन में रहता है, तो उससे कम्युनिकेशन करने के लिए, उससे बातचीत करने के लिए कहीं ना कहीं आपको इंटरनेट की आवश्यकता पड़ेगी और इंटरनेट कहीं ना कहीं आप किसी कंप्यूटर के अंदर ही चलाओगे। तो कंप्यूटर में इंटरनेट जब आप चलाओगे तभी किसी व्यक्ति से या आप किसी भी पर्सन से बात कर पाओगे। तो सीधी बात यह है कि इंटरनेट के माध्यम से आप किसी भी कंप्यूटर को किसी भी कंप्यूटर से कनेक्ट कर सकते हैं और उसके द्वारा आप क्या कर सकते हैं, कम्युनिकेशन कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं इंटरनेट के माध्यम से ही होती हैं। तो यार अब जान लेते हैं कि किस तरीके से कंप्यूटर का प्रयोग हॉस्पिटल्स में किया जाता है। आप देखेंगे कि मरीज के रिकॉर्ड जैसे रोगी के नाम यानी कि पेशेंट के नेम, रोग यानी कि डिसीज़ और निदान यानी कि डायग्नोसिस जैसी कई सारी जानकारियाँ कंप्यूटर में हॉस्पिटल्स में रिकॉर्ड करके रखी जाती हैं। तो हॉस्पिटल्स में कंप्यूटर का प्रयोग इस तरीके से किया जाता है। अब जैसे कल के दिन उनके ऊपर कोई भी चेकिंग बैठ जाती है तो उनको बताना पड़ेगा कौन सा व्यक्ति किस दिन आया था या उसको कौन सी डिसीज़ थी, या ये भी पूछ सकते हैं कि भाई आपके यहाँ पर इस ये वाला ब्लड ग्रुप है या नहीं है, तो वो भी रिकॉर्ड आपको कंप्यूटर के अंदर रखना पड़ता है। तो जैसे कोई व्यक्ति हॉस्पिटल के काउंटर पर बैठा है तो इतनी सारी बातें उसको याद तो रहेंगी नहीं, इसलिए उसके पास कंप्यूटर रखा रहता है जिससे वो सारे रिकॉर्ड्स उसके अंदर फीड करता जाता है। इसी तरीके से कंप्यूटर का प्रयोग हॉस्पिटल्स में किया जाता है। अब बात करते हैं कंप्यूटर का प्रयोग किस तरीके से कम्युनिकेशन के लिए किया जाता है। यार देखो, आप इतना तो जानते होंगे कंप्यूटर का प्रयोग जैसे कम्युनिकेशन में वीडियो कॉल करने के लिए, चैटिंग करने के लिए या फिर ईमेल भेजने के लिए, इसी तरीके से जो भी कम्युनिकेशन होते हैं उन सब के लिए कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है। कंप्यूटर लोगों को video calling, chatting, emails, e learning ऐसी कई और चीज़ों के माध्यम से एक दूसरे से संवाद करने की सुविधा देते हैं। भाई कंप्यूटर से होता क्या है, हम बेसिकली क्या कर सकते हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं किसी को, किसी से चैट कर सकते हैं या फिर हम उससे पढ़ाई कर सकते हैं। डायरेक्ट हम टीचर से क्या कर सकते हैं, इंटरेक्ट हो सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं और उनसे पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं किस तरीके से कंप्यूटर का प्रयोग एजुकेशन में किया जा रहा है, यानी कि अब पढ़ाई में किस तरीके से कंप्यूटर का प्रयोग किया जा रहा है। तो जैसा कि अभी हम लोगों को दिख रहा है कि अभी कितनी पेंडेमिक सिचुएशन चल रही है, यानी कि कितनी महामारी फैली हुई है। तो इस महामारी में हम लोग अपने घर में बैठ के ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं। सारी सुविधा हमें घर पे ही हमारे टीचर्स जो हैं हमें वो कंप्यूटर से पढ़ा रहे हैं या फिर हम लोग नेट के द्वारा उनसे पढ़ रहे हैं। और हम कह सकते हैं कंप्यूटर एक एक्सीलेंट टीचर साबित हुआ है। मतलब कि इस कोरोना काल में, इस पैंडमिक सिचुएशन में एक कंप्यूटर से हम लोग क्या कर पाते हैं, पढ़ पा रहे हैं। तो ये हमारे लिए क्या हुआ इस समय, एक बहुत अच्छा टीचर हुआ। अब कई सारे इंस्टीट्यूट हैं जो कंप्यूटर का उपयोग कई तरह से कर रहे हैं, जैसे टेली एजुकेशन, वो लोग ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं, सामने होंगे आपके, इंटरेक्ट होंगे आपसे, आप कमेंट करेंगे, उनसे आंसर ले सकते हैं, आप आंसर दे सकते हैं, वो लोग पढ़ाएंगे, आप डाउट पूछ सकते हो। इस तरीके की सारी चीज़ें यहाँ पर हो रही हैं। वर्चुअल क्लासेस हैं, डायरेक्ट इंटरेक्ट हो रहे हैं आपसे, बोर्ड पे वो लोग पढ़ा रहे हैं और आप लोग पढ़ रहे हैं, ये वर्चुअल क्लासेस हो गई। इसके बाद ऑनलाइन क्लासेस है, कई टाइप के ऐप्स हैं जहाँ आप मीटिंग से पढ़ सकते हैं उनसे। तो इस तरीके से हमारी जो एजुकेशन है वो कंप्यूटर के माध्यम से बहुत ही आसान हो गई है। अब हम आसानी से कहीं भी बैठ के कभी भी पढ़ सकते हैं। अब सबसे लास्ट में बात कर लेते हैं कि किस तरीके से गवर्नमेंट कंप्यूटर का प्रयोग करती है। सरकार के विभिन्न विभागों ने अपने नियोजन, नियंत्रण और कानूनी परिवर्तन गतिविधियों के लिए कंप्यूटर का इस्तेमाल किया है या करते हैं। भाई देखो, अगर किसी भी सरकार को कोई भी प्लानिंग करनी है तो बढ़िया वो लोग प्रोजेक्टर लगाते हैं और सामने अपने जो स्क्रीन पे है वो प्रोजेक्टर पे पूरा प्लानिंग अपनी समझाते हैं। तो कहीं ना कहीं इसमें कंप्यूटर का यूज़ हो रहा है। इसके बाद कंट्रोल की बात करें तो जिस तरीके से आपने देखा होगा कि हर चौराहे पर अब सीसीटीवी कैमरा लगे होते हैं। अब वहाँ पर पुलिस वाले कम देखेंगे आपको, वहाँ पर केवल एक सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ होता है, जिससे आप लोग अगर तेज़ स्पीड में गाड़ी चलाते हैं या आप सीट बेल्ट नहीं लगाए हैं तो डायरेक्ट आपका चालान आपके घर तक पहुँच जाता है। तो कंट्रोल भी कहीं ना कहीं ये लोग कर पा रहे हैं। लो इन्फोर्समेंट एक्टिविटीज़, जैसे कि कोई भी दंगा होता है तो कैमरे की मदद से पता चल जाता है, या कोई भी एक्टिविटी होती है तो सब लोग वो लोग क्या करते हैं, पुलिस वाले ट्रेस कर लेते हैं कंप्यूटर से। ठीक है, इसी तरीके से कंप्यूटर का प्रयोग गवर्नमेंट करती है। तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को अब समझ में आया होगा कंप्यूटर का प्रयोग कहाँ कहाँ किस किस जगह किया जाता है। जितने मैंने बताए हैं केवल इतनी ही जगह कंप्यूटर का प्रयोग नहीं किया जाता है, और भी कई सारी जगह हैं जो अलग-अलग पर्पज़ के लिए अपने-अपने कंप्यूटर को अलग-अलग चीज़ों के लिए प्रयोग करते हैं। तो यार इस लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हम लोग बात कर रहे होंगे लेटेस्ट IT गैजेट्स की, यानी कि कुछ गैजेट्स के बारे में हम लोग पढ़ रहे होंगे यहाँ पर, और एक और टॉपिक कवर करेंगे वहाँ पर, एवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर, जिसमें हम लोग पढ़ रहे होंगे कैसे कंप्यूटर का विकास हुआ। Happy learning.